श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, अभी सावन के समय चल रहे हैं, सावन के महीने चल रहे हैं, सावन के महीने बहुत ही पवित्र होता है। ये भगवान शंकर जी की कृपा प्राप्त करने का सबसे अच्छा महीना माना जाता है। अगर आप भी भोले भक्त हैं, भगवान शंकर को मानते हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को उनके प्रिय जो वनस्पति है, जो पेड़ है, उसके फायदा के बारे में बताऊंगा, यानी कि बेल के जड़ पहनने के फायदा बताऊंगा। आपने रुद्राक्ष के बारे में जरूर सुना होगा, रुद्राक्ष पहनने से क्या फायदा होता है, लेकिन आज के वीडियो में मैं आप लोगों को जो बेल का जड़ होता है इसके पहनने के फायदा बताऊंगा। वीडियो में शुरू से लेकर के आखिरी तक बने रहना, ये जानकारी आपको हमेशा काम आएंगी। अगर आप भी भगवान शंकर जी को मानते हैं, भगवान शंकर के प्रति आपकी आस्था अटूट है, तो कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय या हर हर महादेव जरूर लिखना। आज मैं आप लोगों को बेल की जड़ पहनने की जो फायदा बताऊंगा, ये फायदा आपको किसी भी यूट्यूब चैनल में खोज लीजिए, आपको नहीं मिलेंगे। मैं आप लोगों को वही आसान जानकारी बताता हूं, जिस जानकारी से आपका कल्याण हो, आपके भला हो। तो जो लोग भक्ति मार्ग में आगा, आगे बढ़ना चाहते हैं, जो लोग अध्यात्म बनना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति को बेल के जड़ अवश्य धारण करना चाहिए, क्योंकि बेल के जड़ में ब्रह्म बसते हैं। इसके मध्य भाग में विष्णु तथा संपूर्ण बेल पे भगवान शंकर जी निवास करते हैं। और स्कंद पुराण के अनुसार जो बेल के उत्पत्ति, बेल वृक्ष की उत्पत्ति, ये माता पार्वती के पसीने से हुआ है। तो जो लोग भक्ति मार्ग में आगे बढ़ना चाहते हैं, जैसे कि जो लोग शिक्षक हैं, जो लोग अपने बुद्धि को तीव्र करना चाहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को बेल के जड़ अवश्य धारण करना चाहिए। इसके जड़ धारण करने के बाद व्यक्ति की जो सोचने समझने की क्षमता है कंप्यूटर से भी ज्यादा फास्ट हो जाते हैं। और बेल की जड़ धारण करने के बाद व्यक्ति को अपने ही भूत भविष्य वर्तमान दिखने लगते हैं। जो लोग शनि से परेशान है, बहुत से लोग बोलते हैं ना कि गुरुजी हमें शनि है तो शनि के दोष बचने के लिए हम क्या करें, तो जो लोग शनि से परेशान है ऐसे व्यक्ति को सोमवार के दिन बेल की जड़ अवश्य धारण करना चाहिए। बेल की जड़ धारण करने के बाद शनि जो अपना कुप्रभाव, जो व्यक्ति बेल के जड़ धारण करते हैं ऐसे व्यक्ति पर शनि अपना कुप्रभाव कभी नहीं दिखाते, क्योंकि शनि भगवान शंकर के स्वयं भक्त हैं और शनि के गुरु भगवान शंकर हैं, तो कभी भी शिव भक्त पर शनि कभी भी अपना कुदृष्टि नहीं डालती। जो लोग असफल हैं, यानी कि सफलता नहीं पा रहे, जहां भी जा रहे असफल हो जाते हैं, ऐसे व्यक्ति भी अगर बेल के जड़ धारण करते हैं तो उन्हें सफलता मिलना शुरू हो जाते हैं। धन प्राप्ति करने के लिए शुक्रवार के दिन बेल के जड़ पहनने से आकस्मिक धन की प्राप्ति होता है, या जो व्यक्ति एकदम निर्धन है ऐसे व्यक्ति को बेल के जड़ पहनने के बाद धन मिलना शुरू हो जाते हैं। जिस व्यक्ति की कुंडली में अगर काल सर्प दोष लगा हो, पितृ दोष लगा हो, या किसी भी प्रकार के बड़े हत्या लग गए हो, जैसे कि गौ हत्या या कोई बड़ा दोष लग गए हो, ऐसे व्यक्ति अगर जड़ में, जी हाँ, ऐसे व्यक्ति बेल के जड़ में दूध डाल करके अगर स्नान कराने के बाद अगर बेल की जड़ धारण करे तो बिल्कुल ऐसे व्यक्ति के काल सर्प दोष दूर हो जाते हैं, पितृ दोष लगा हो दूर हो जाते हैं, ये जीवन में आपकी किसी भी प्रकार के दोष लगा हो उनके बारे में आपको पता नहीं हुआ, दोष दूर हो जाते हैं। जो व्यक्ति पहनना चाहते हैं, भगवान भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति बेल की जड़ धारण करें। रुद्राक्ष से भी पावरफुल होता है बेल की जड़। तो बेल की जड़ धारण करने के नियम भी जान लीजिए।
तो जो बेल की जड़ है ये चांदी में पहना जाता है। चांदी को माता पार्वती की रज माना जाता है, माता पार्वती का धातु माना जाता है। तो पहनने से पहले दो घंटे के लिए आपको इसे गंगा जल में इसके जड़ को डुबा देना होता है। फिर डुबाने के बाद इसे आपको धूप दीप दिखा करके भगवान शंकर जी के शिवलिंग पर पांच से सात बार टच करा करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर लीजिए। फिर इसे जो है आप सोमवार के दिन धारण करें। तो आपके कैसा भी अगर जिंदगी में परेशानी हो, बुरा समय चल टल हो टल जाते हैं। बेल की जड़ पहनने के और अनगिनत फायदे हैं। कभी इसके बारे में एक और वीडियो बना करके विस्तार से बताऊंगा। कमेंट बॉक्स में अभी तक ओम नमः शिवाय नहीं लिखे हैं तो लिख दीजिए और इसे हाँ अपने घर परिवार वालों में आगे जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी यह जानकारी प्राप्त हो। धन्यवाद, नमस्कार, ओम नमः शिवाय।